हेलो स्टूडेंट्स, हम पढ़ रहे थे making water safe for drinking कि पानी को पीने के लिए सेफ किस प्रकार हम बना सकते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा था कि अगर पानी में कोई सॉलिड इम्प्योरिटी है तो हम पानी को कॉटन क्लॉथ में से जो है फ़िल्टर कर सकते हैं या फिर छान सकते हैं। इसके अलावा और हम क्या क्या कर सकते हैं? Sometime very small particles are suspended in water. कई बार इतने छोटे कण जो होते हैं वाटर के अंदर डिजोल्व होते हैं and they do not get filter through a cotton cloth, और इन पार्टिकल्स को हम कपड़े में से छान कर जो है वो अलग नहीं कर सकते। In such cases but small quantity of alum in water, तो ऐसे केस में हम पानी में थोड़ी सी एलम यानी कि फिटकरी को ऐड कर सकते हैं या फिटकरी उसमें डाल सकते हैं। Wait for a few minute, और कुछ देर वेट करेंगे, देन फिल्टर इट, और उसके बाद इसको छान लेंगे। तो एलम जो है, फिटकरी जो है वो किस प्रकार पानी को प्योर करने में हेल्प करेगी? Alum help the suspended particle to settle down quickly, यानी जो बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स पानी में थे जो कि कपड़े में से नहीं निकल रहे थे, उनको एलम क्या करेगी, अपने साथ चिपका करके उस उनको थोड़ा हैवी बना देगी और इस तरीके से वो पार्टिकल जो है वो पानी के नीचे बॉटम में जो है जमा हो जाएँगे। Microbes present in water can be killed by boiling the water. और इसके अलावा जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स पानी के अंदर प्रेजेंट होते हैं उनको ख़त्म किया जा सकता है कैसे? बाय बॉइलिंग ऑफ वाटर, पानी को उबाल करके for over twenty minutes and then filter it, यानी लगभग बीस मिनट तक हम पानी को बॉईल करें और उसके बाद इसको फिल्टर कर लें, छान लें और अलग बर्तन में स्टोर कर लें। तो इस तरीके से पानी को हम पीने लायक बना सकते हैं, प्योर कर सकते हैं। दूसरा तरीका क्या यूज कर सकते हैं? Chlorine tablets may also be added to water to kill germs. Chlorine की टैबलेट्स जो हैं उनको भी हम पानी के अंदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को ख़त्म करने के लिए ऐड कर सकते हैं, डाल सकते हैं। इसके अलावा आपने देखा होगा these days many filters and R O, R O का फुल फॉर्म क्या होता है? Reverse osmosis. Water purifier are available in the market. इसके अलावा आजकल बहुत ही इलेक्ट्रिसिटी से चलने वाले जो वाटर प्योरीफायर है वो मार्केट में अवेलेबल है, हम उनका भी यूज कर सकते हैं। ये वाटर प्योरीफायर जो होते हैं that kill microbes and make water safe for drinking. ये माइक्रोब्स जो हैं वो पानी में से माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को ख़त्म कर देते हैं और पानी को पीने लायक बना देते हैं। आपके सभी के घरों में जो आरओ जो है वो लगा हुआ होगा। आरओ किस प्रकार पानी को फिल्टर करता है? RO water purifies also remove the extra salt dissolved in water. RO जो होते हैं वो पानी के अंदर घुले हुए एक्स्ट्रा साल्ट्स को भी ख़त्म कर देते हैं, यानी कि उसमें से निकाल देते हैं। Drinking water should be kept in clean containers and covered properly. और फिर पीने के पानी को हम कंटेनर्स यानी किसी भी साफ बर्तन में भर करके रख सक, रख लेते हैं एंड कवर्ड और उसको ढक के रख लेते हैं properly. The container should be kept in a clean place और उस बर्तन को एक साफ़ सुथरी जगह में हम रखते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास जो सप्लाई का पानी आता है उसको हम पीने लायक बना लेते हैं या फिर बना सकते हैं। अगला टॉपिक है हमारा यूजिंग सी वाटर यानी कि समुद्र के पानी को हम कैसे कैसे यूज कर सकते हैं। हम सब जानते हैं समुद्र का जो पानी होता है वो बहुत ही साल्टी होता है, उसमें बहुत सारा नमक जो है वो घुला हुआ होता है। तो उसको हम एज एज it is यानी जैसा वो है उसी फॉर्म में उसको पीने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो फिर क्या कर सकते हैं उसके साथ? सी वाटर is salty यानी समुद्र का जो पानी होता है वो साल्टी होता है, नमकीन होता है, खारा होता है। This is why we can not drink it, इसलिए हम उसको पी नहीं सकते। Do you know, क्या आप जानते हैं from where we get salt, कि हमें नमक कहाँ से मिलता है? साल्ट क्या होता है? नमक, कि हमें नमक जो है वो कहाँ से मिलता है। मोस्ट ऑफ it, इसमें से बहुत सारा नमक जो है वो कम्स फ्रॉम सी वाटर, ये हमें समुद्र के पानी से ही मिलता है। हम घरों में जो साल्ट यूज़ करते हैं, जो नमक यूज़ करते हैं, क्या आप जानते हैं वो हमें कहाँ से मिलता है? वो हमें समुद्र के पानी से मिलता है। जैसा कि हम जानते हैं सी वाटर साल्टी होता है, उसमें नमक घुला हुआ होता है, तो समुद्र के पानी से हम वो नमक प्राप्त करते हैं। कैसे प्राप्त करते हैं? Sea water is collect in small pools, समुद्र के पानी को छोटे छोटे पूल्स या हम यूँ कह लें कि छोटी छोटी जो क्यारियाँ होती हैं पानी की वो बनाई जाती हैं एंड मेड टू इवापोरेट, और उनको ऐसे ही खुला छोड़ दिया जाता है सनलाइट में। और फिर धीरे धीरे होता क्या है कि उनमें से पानी जो है वो इवापोरेट हो जाता है, पानी जो है वो धीरे धीरे सूख जाता है और पानी में घुला हुआ नमक उस जगह पर इकट्ठा होता रहता है। Water evaporate leaving behind the salt, और इस तरीके से पानी जो है वो सूख जाता है और पीछे साल्ट बच जाता है। This salt is refined, फिर उसके बाद इस साल्ट को रिफाइंड किया जाता है, यानी कि उसको प्योर किया जाता है, उसमें जो इम्प्योरिटीज होती है, उसमें जो गंदगी होती है उसको निकाला जाता है। उसके बाद उसको पैक किया जाता है and sold in the market, और फिर मार्केट में बेच दिया जाता है। In some countries that are situated near the sea, कुछ देश जो कि समुद्र के नज़दीक स्थित हैं, drinking water is in very short supply, जहाँ पर पीने का पानी बहुत ही कम सप्लाई होता है, यानी जिनके पास प्योर drinking water अवेलेबल नहीं होता है, वो लोग क्या करते हैं, सी वाटर is desalinated, यानी वो समुद्र के पानी में से नमक को निकाल देते हैं, रिमूवल ऑफ साल्ट, यानी पानी को में से नमक को अलग कर लेते हैं और फिर इस पानी को पीने लायक बना लेते हैं, to make it clean for drinking, फिर इस पानी को पीने लायक बना लेते हैं। Cities like Dubai and Abu Dhabi depend on Solely on desalinated water for drinking purpose. Dubai और अबू धाबी जैसी जो जगह है वो पीने का पानी, समुद्र वाला पानी यूज़ करते हैं, उसमें से नमक को निकाल करके, यानी उसमें से साल्ट को रिमूव करके। यहाँ पर पिक्चर में भी आप देख सकते हो इस तरीके से समुद्र के थोड़े थोड़े पानी को इकट्ठा किया जाता है, फिर उसको इवेपोरेट करवाया जाता है और उसके बाद इस तरीके से नमक जो है वो पीछे बच जाता है और पानी इवेपोरेट हो जाता है। और फिर फैक्ट्रीज में ले जा करके इस तरीके से नमक को जो है वो रिफाइंड किया जाता है, प्योर बनाया जाता है और पैक करके मार्केट तक पहुंचाया जाता है। तो बच्चों ये था हमारा लेसन। I hope आप लोगों को समझ आया होगा। इससे आगे हम इसकी एक्सरसाइज को सोल्व करेंगे। Thank you for watching.